नमस्कार दोस्तों, Alpha Officers Academy के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। हम इस सत्र में बात करेंगे अध्याय 11 की, जो कि है धारा 159 से लेकर के 199 तक। तो अध्याय 11 क्या है? नगर पालिका में विकास और नगर योजना, नगर पालिका विकास और नगर योजना। तो शुरू करते हैं धारा 159 से। धारा 159 में नागरिक सर्वेक्षण और मास्टर विकास योजना तैयार करना तथा अन्य योजनाएँ तैयार करना, ठीक है। तो ये सर्वेक्षण और मास्टर विकास योजना है क्या? तो नगर पालिका पहले तो सर्वेक्षण करवा लेगी, फिर ये सर्वेक्षण के लिए ना जिला योजना समिति, महानगर योजना समिति और राज्य के मुख्य नगर नियोजक से इनसे समन्वय स्थापित करेगी और उसके बाद में योजनाएँ बनाएगी। अब योजना जो होंगी वो कितने टाइम के लिए होंगी ये देख लो, टाइम है ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। मास्टर विकास योजना जो है वो 20 वर्ष के लिए होगी, निष्पादन योजना जो है वो 5 वर्ष के लिए होगी और वार्षिक नगर पालिका कार्य योजना है तो ये तो वार्षिक है तो ये 1 वर्ष के लिए होगी। पर ये दोनों का ध्यान रखना, निष्पादन योजना 5 वर्ष और मास्टर विकास योजना 20 वर्ष। फिर नगर नगर पालिका जो है वो प्रत्येक वार्ड के लिए अन्य योजनाएँ भी तैयार कर सकती है, है ना, जो वो उचित समझे। फिर धारा 160, धारा 160 में क्या है, योजना तैयार करने और उसकी मंजूरी की जो प्रक्रिया होगी वो, पहले तो नगर पालिका योजना का प्रारूप तैयार करके सुझाव मांग लेगी, फिर प्रारूप का अंतिम रूप देने से पहले ना विचार करने के लिए सलाहकार समिति का गठन करेगी, ठीक है। तो सलाहकार समिति में कौन-कौन होंगे? अब ये सलाहकार समिति का जो फॉर्मेशन है वो इंपॉर्टेंट है कि सलाहकार समिति में मेंबर कौन-कौन होंगे। एक तो नगर पालिका के सारे सदस्य होंगे, सभी सदस्य। एक उद्योग वाणिज्य व्यापार संघ के अध्यक्ष होंगे, जो उस एरिया में जितने भी उद्योग वाणिज्य और व्यापार संघ बने हुए होते हैं उनके अध्यक्ष भी इसके मेंबर होंगे। फिर नगर में अवस्थित शैक्षणिक संस्थाओं के 6 सदस्य होंगे और जो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, जो एनजीओ है, उससे 6 सदस्य होंगे और अन्य सम्मानित और प्रमुख नागरिक जो होंगे वो 6 ऐसे नागरिक और होंगे। तो 6 6 6 तो ये होंगे और उद्योग वाणिज्य और व्यापार संघ के अध्यक्ष होंगे और नगर पालिका के सभी सदस्य होंगे। ये कौन होंगे? सलाहकार समिति के मेंबर्स होंगे। और फिर समिति के सुझावों के बाद है ना राज्य सरकार को भेज देगी, फिर उसका अनुमोदन प्राप्त करेगी और एवं पश्चात है ना इसके उसके पश्चात है ना अंतिम रूप को मंजूरी दे देगी। तो ये था धारा 160। फिर धारा 161, योजना में प्रवर्तन की तारीख। अब योजना कब से लागू कब से होगी? ये नोटिस के प्रथम प्रकाशन की तारीख से लागू होगी। फिर धारा एक सौ बासठ में क्या है, योजना के पश्चात पश्चातवर्ती उपांतरण, मतलब एक बार आपने लागू कर दी तो उसके बाद मॉडिफाई कर सकते हो क्या उसको, तो राज्य सरकार से पहले अनुमोदन लेना पड़ेगा, पहले उनसे मंजूरी लेनी पड़ेगी। फिर धारा एक में क्या है, योजना का क्रियान्वयन। अब योजना के प्रवर्तन के पश्चात है ना योजना का क्रियान्वयन होगा। फिर धारा फिर धारा एक सौ चौसठ, एक सौ चौसठ में क्या है, इस अधिनियम की, इस अधिनियम के पूर्व जो तैयार की गई योजना है ना, अब ये अधिनियम तो बना 2009 में, अब 2009 से पहले भी तो योजनाएँ बनी होंगी, तो इस अधिनियम के पूर्व तैयार की गई योजना है ना, इस अधिनियम के अधीन तैयार की गई समझी जाएँगी। यह धारा एक सौ चौसठ में। फिर है धारा एक सौ पैंसठ, एक सौ पैंसठ में क्या है, योजना का पुनरीक्षण, रिव्यू। तो रिव्यू कितने टाइम में होगा, 10 वर्ष के भीतर होगा, ठीक है। और इसके लिए नगरपालिका इसके लिए क्या करेगी, नागरिक सर्वेक्षण रिपोर्ट और भू उपयोग मानचित्र तैयार करवाएगी। फिर पुनरीक्षण में वो सभी उपबंध लागू होंगे जो योजना की तैयारी में। अब रिव्यू करने के लिए भी वही सारे प्रोसीजर्स और वही सारे मेथड्स अपनाए जाएँगे जो योजना की तैयारी और प्रकाशन में अपनाए गए थे, ठीक है। फिर धारा एक सौ छियासठ में क्या है, विकास क्षेत्रों की घोषणा। विकास क्षेत्रों की घोषणा कौन करेगा, नगरपालिका करेगी। और कब करेगी, राज्य सरकार के अनुमोदन के बाद करेगी। और राज्य सरकार है ना, राज, राजपत्र में जब प्रकाशन कर देगी ना, उसके राजपत्र में प्रकाशन करने के बाद किसी भी क्षेत्र को है ना विकास क्षेत्र घोषित कर सकती है। विकास क्षेत्र घोषित कर दिया, उसके बाद इस प्रकार घोषित क्षेत्र में कोई भी व्यक्ति है ना, ये बिना परमिशन के भूमि का प्रयोग उसमें परिवर्तन नहीं करेगा, ठीक है ना, भूमि का प्रयोग भी नहीं करेगा और उसमें परिवर्तन भी नहीं करेगा कि कोई मकान बना रखा उसमें भी कोई परिवर्तन नहीं करेगा। फिर इस अगर कोई, ये कुछ केसेस हैं जिसमें परमिशन की जरूरत नहीं है। अगर चेंजेस, अगर आपने मकान बना रखा है और आप, अ, मकान के अंदर कोई चेंजेस करते हो तो उसके लिए परमिशन नहीं चाहिए। फिर लोकहित का कार्य हो तो उसके लिए परमिशन नहीं चाहिए, या फिर आपने पहले से प्राधिकारी की परमिशन लेकर रखी हो तो उसके लिए वापस से परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। फिर है धारा 167, 167 में क्या है, अप्राधिकृत, प्राधिकृत, अप्राधिकृत विकास या योजना से असंगत के लिए, अब असंगत है कुछ तो उसके लिए पेनल्टी, पेनल्टी क्या होगी, अब पाँच हजार रुपए की पेनल्टी होगी, और अगर उसको फिर भी जारी रखता है तो सौ रुपए डेली पेनल्टी होगी। और यदि कोई व्यक्ति अनुमति की समावधि समाप्त हो जाए, मतलब मान लो आपने अनुमति तो ले गई पर आपको एक महीने की अनुमति दी थी, उसके बाद आपकी अनुमति समाप्त हो गई, उसके बाद भी उपयोग जारी रखता है ना, तो जुर्माना लगेगा दो हजार का और अपराध जारी रहने पर पाँच सौ रुपए प्रतिदिन का। फिर है धारा एक सौ अड़सठ, एक सौ अड़सठ में क्या है, अप्राधिकृत विकास को हटाने की अपेक्षा रखने की शक्ति। अब अपेक्षा रखने की शक्ति कैसे की जाएगी कि नगरपालिका स्वामी को नोटिस जारी कर देगी और नोटिस तामील के एक माह के भीतर भीतर भूमि को उसी स्थिति में जो पहले थी ना उसी स्थिति में वापस लाया जाएगा, ठीक है। वापस लाने के लिए आप स्वामी को बोल देगी नोटिस दे करके। फिर धारा 169, 169 में क्या है, अप्राधिकृत विकास को रोकने की शक्ति। अब रोकने की शक्ति है, धारा 167 के अनुसार किसी भूमि में कोई विकास किया जा रहा है किंतु अभी पूर्ण नहीं हुआ है तो नगरपालिका नोटिस तामील की तारीख से विकास रो, रोकना होगा, मतलब उस दिन से विकास रोक देगी। फिर जुर्माना कितना होगा, पाँच हजार रुपए का तो जुर्माना होगा और जारी रखने पर पाँच सौ रुपए प्रतिदिन। फिर नोटिस मिलने के बाद भी अगर कार्य जारी रहता है तो नगरपालिका पुलिस की हेल्प ले सकती है और सामग्री, औजार एक्सेट्रा को जब्त भी कर सकती है।
फिर विकास को रोकने के परिणाम स्वरूप हुई हानि के लिए, अब आपको हानि हो गई, विकास को रोक दिया तो आपको जो हानि हुई उसका आप है ना दावा नहीं कर सकते हो कि भाई मुझे कुछ हानि हुई है, कि मेरा सामान जब्त कर लिया या वो औजार ले गए, यहाँ से सामग्री ले गए, तो उसके लिए आप कोई भी नुकसान का दावा नहीं कर सकते। फिर धारा 170, 170 में अप्राधिकृत अस्थायी विकास को हटाया जाना या रोकना। अब इसमें धारा 167 के तहत अगर अप्राधिकृत विकास होता है तो नगरपालिका 15 दिन में ऐसे अस्थायी विकास को हटाने के लिए लिखित लिखित है ना निर्देश देगी और 15 दिन बाद पालना न करने पर अधिकारी बिना नोटिस के ही हटा देगा। ठीक है, पहले तो 15 दिन का नोटिस देगी और 15 दिन में अगर नहीं हटाता है तो अधिकारी बिना नोटिस दिए ही हटा देगा। और ये देखना कि खड़ी फसल अगर है तो उसके लिए ना नगरपालिका छह माह की छूट देगी, उसमें 15 दिन वाला केस है ना लागू नहीं होगा, उसमें छह माह की छूट दी जाएगी। और अब अस्थायी प्रकृति का विकास क्या है ये मैं बताऊँगा वो होगा क्या, आप, आप बता दोगे वो हो जाएगा क्या? नहीं, नगरपालिका खुद डिसाइड करेगी, कोर्ट वगैरह कोई नहीं, नगरपालिका खुद डिसाइड करेगी कि ये अस्थायी प्रकार का और ये स्थायी प्रकार का। फिर धारा 171 में क्या है, भूखंड के उप विभाजन या पुनर्गठन या निजी मार्ग बनाने के लिए मंजूरी। अब धारा 161 में जो था कि ये कि, किस तारीख से ये उल्लेखित जो तारीख थी धारा 161 में, उसका विवरण सहित आवश्यक फीस लेकर के है ना, फीस जमा करवा करके ऐसी मंजूरी दे सकते हैं। फिर नगरपालिका दे भी सकती है और नहीं भी दे सकती है परमिशन। और अगर ऐसी कोई शर्तों का उल्लंघन करता है तो नगरपालिका पहले तो नोटिस देगी और नोटिस के पश्चात फिर से उल्लंघन करता है तो जुर्माना पांच हजार रुपए का और जारी रखने पर दो सौ रुपए प्रतिदिन। फिर देखते हैं धारा 172, 172 में क्या है, उपगत व्यय की वसूली, इनकर्ड जो एक्सपेंडिचर होगा उसकी वसूली। अब उपगत व्यय को भू राजस्व बकाया के रूप में वसूल किया जाएगा, ठीक है ना, भू राजस्व बकाया, बकाया के रूप में। और धारा 173 में क्या है, परियोजनाओं और स्कीमों को बनाया जाना और विषय वस्तु, तो ये किसके द्वारा बनाई जाएंगी, नगरपालिका के द्वारा बनाई जाएंगी। फिर धारा 174 में क्या है, परियोजनाओं की तैयारी। अब 174 में जो परियोजनाओं की तैयारी है वो कैसे की जाएगी ये बताया है कि किसी विकास क्षेत्र में संकल्प द्वारा धारा 173 के अधीन परियोजना या स्कीम की तैयारी अपने आशय की घोषणा करेगी। अब घोषणा के बाद में 30 दिन में राजपत्र में प्रकाशित कर देगी और एक वर्ष घोषणा के प्रकाशन से एक वर्ष में प्रारूप तैयार कर लेगी, ठीक है ना। पहले तो घोषणा करेगी, घोषणा के बाद 30 दिन में उसको राजपत्र में प्रकाशित कर देगी, फिर राजपत्र में प्रकाशन के एक वर्ष में प्रारूप तैयार करेगी और प्रारूप तैयार होने के 30 दिन बाद में आक्षेप और सुझाव लेगी और ये सब कुछ लेने के बाद में सुझावों पर विचार कर लेगी और उसके बाद में चेंजेस कर भी सकती है, नहीं भी करेगी, और फिर राजपत्र में प्रकाशित कर देगी, ठीक है। तो क्या क्या प्रोसेस है एक बार वापस देख लो। धारा 173 के अधीन परियोजना और स्कीम तैयार करेगी, तैयार करने के आशय की घोषणा कर सकेगी, फिर घोषणा के 30 दिन बाद राजपत्र में प्रकाशित करेगी, फिर राजपत्र में प्रकाशित करने के बाद मैंने एक वर्ष के बाद घोषणा के प्रकाशन से एक वर्ष के बाद प्रारूप तैयार करेगी और प्रारूप तैयार करने के 30 दिन बाद सुझाव और आक्षेप लेगी और उसके बाद फाइनली राजपत्र में प्रकाशित किया जाएगा। फिर धारा 175, 175 में क्या है? पुनर्विकास स्कीम। अब पुनर्विकास स्कीम कब बनाई जाएगी? भवन मरम्मत के अभाव में या स्वच्छता के केस में, अस्वच्छता के केस में, ठीक है। अगर अस्वच्छता है और मानव निवास के लिए, स्वास्थ्य के लिए संकटपूर्ण है तो पुनर्विकास स्कीम बनाई जाएगी और तैयार कौन करेगा? मुख्य नगरपालिका अधिकारी करेगा, ठीक है ना, सीएमओ ईओ एक ही बात है। फिर धारा 176, 176 में क्या है? परियोजना स्कीम को अनुमोदन के लिए नगरपालिका को प्रस्तुत करना। अब परियोजना स्कीम का अनुमोदन होगा तो उसके लिए नगरपालिका को प्रस्तुत किया जाएगा। कौन करेगा? सीएमओ ईओ द्वारा नगरपालिका को अनुमोदन के लिए प्रस्तुति की जाएगी और नगरपालिका विद और विदाउट मॉडिफिकेशंस स्वीकार या अस्वीकार कर सकेगी, है ना। मॉडिफिकेशन भी कर सकती है, नहीं भी कर सकती है, स्वीकार भी कर सकती है और अस्वीकार भी कर सकती है। और फिर नगरपालिका है ना सीएमओ को कोई नई योजना फ्रेम करने के भी निर्देश दे सकती है कि ये वाली योजना आपने बनाई है, हमको अच्छी नहीं लगी, आप तो ये दूसरी योजना बना दो। फिर धारा 177 में क्या है कि किसी स्कीम की घोषणा के पश्चात भूमि के उपयोग और विकास पर प्रतिबंध। अब इसमें क्या लिखा हुआ है कि नगरपालिका की अनुमति के बिना है ना भवन का उपयोग, परिवर्तन, विकास कार्य नहीं किया जाएगा, ठीक है ना। तो आपको कुछ भी करना है, उपयोग करना है, परिवर्तन करना है या कोई विकास कार्य करना है तो आपको नगरपालिका की मंजूरी लेनी पड़ेगी। तो ये धारा 177 में। फिर धारा 178 में क्या लिखा हुआ है? परियोजना का व्यपगत या लैप्स होना। अब व्यपगत कब हो जाएगी, ये इंपॉर्टेंट है, पहले भी क्वेश्चन पूछा हुआ है इससे कि धारा 174 में अनुमोदित परियोजना को नगरपालिका दो वर्ष तक अगर क्रियान्वित नहीं करती है तो फिर वो दो वर्ष के बाद में क्या हो जाएगी, लैप्स हो जाएगी। फिर धारा 179 में क्या है? परियोजना का उपांतरण, मॉडिफिकेशन या प्रत्याहरण, विड्रॉवल, ठीक है। तो राजपत्र में अधिसूचना प्रकाशित, प्रकाशन करके और फिर नगरपालिका विड्रॉ या मॉडिफाई कर सकेगी। कौन कर सकता है? नगरपालिका खुद ही कर सकती है, राज्य सरकार जरूरी नहीं है। फिर है धारा 180, 180 में क्या दिया हुआ है? नगरपालिका से परियोजना बनाने की अपेक्षा करने की राज्य सरकार की शक्ति है ना, इसमें राज्य सरकार की शक्ति है। तो नगरपालिका खुद या फिर राज्य सरकार द्वारा अपेक्षा करने पर, ठीक है ना, सीएमओ को निर्देश देगी, मुख्य नगरपालिका अधिकारी को निर्देश देकर योजना बनवा सकती है। फिर धारा 181 में क्या लिखा हुआ है? नगरपालिका को उक्त योजना के अंतर्गत नहीं आने वाली किसी परियोजना को बनाने तथा क्रियान्वित करने की स्वतंत्रता होगी, ठीक है ना। जो भी योजना ऊपर अपन ने जितनी भी बात करी उसमें कोई योजना नहीं आती है तो इसके अलावा कोई भी परियोजना नगरपालिका को स्वतंत्रता होगी, स्वतंत्रता होगी कि वो बनाए और उसको लागू भी करे। फिर धारा 182, 182 में क्या है? भूमि के उपयोग में परिवर्तन पर प्रतिबंध और भूमि में उपयोग में परिवर्तन अनुज्ञात करने की राज्य सरकार की शक्ति। अब इसमें क्या दिया हुआ है कि आवंटित या बेची गई जो भूमि होगी उसका उपयोग स्वीकृति से भिन्न उपयोग के लिए नहीं कर सकेगा, ठीक है ना। आपने प्लॉट लिया है, है ना, ये एग्रीकल्चर लैंड ली है और आपने यहाँ पे बंगलो खड़ा कर दिया, ठीक है ना, तो ये ऐसा नहीं कर सकते, ये लीगल नहीं है। फिर लोकहित में हो तो राज्य सरकार मतलब है ना कुछ परिवर्तन के लिए ना फीस ले सकती है कि आप इसको कन्वर्ट करा करके फिर बनवा सकते हो, तो उसके लिए फीस ले लेगी नगर पालिका और फीस लेने के बाद वो मंजूरी दे देगी। पर इसमें एक और बात लिखी हुई है कि ये जो फीस होगी ना ये अलग-अलग एरिया के लिए अलग-अलग होगी, है ना, ये कोई फिक्स फीस नहीं होगी, हर एरिया के लिए ये अलग-अलग होगी। फिर बात करते हैं धारा 183 की। 183 में है सार्वजनिक मार्ग की नियमित लाइन। अब मार्ग के एक तरफ या दोनों तरफ एक कोई नियमित लाइन होगी, ये मार्ग है मान लो, तो इसके साइड में ना ये फुटपाथ जैसा होता है ना, तो फुटपाथ तो थोड़ा होता है और नियमित लाइन उसके आगे तक होती है थोड़ी, तो एक तरफ या दोनों तरफ नियमित लाइन निर्धारण कर देगी। अब निर्धारण के 30 दिन पूर्व नोटिस और आक्षेप और सुझाव पर विचार कर लेगी, है ना, नोटिस दे देगी, 30 दिन पहले तो नोटिस दे देगी, फिर उसके बाद में आक्षेप और सुझाव ले लेगी और उस पर विचार करेगी। अब नियमित लाइन में उसके बाद में आप निर्माण करते हो तो आपको जुर्माना कितना लगेगा, 2000 से 5000 रुपए का। फिर उसके बाद में अगर अपील करते हो, अगर आपको ये इससे कोई प्रॉब्लम है तो आप अपील कर सकते हो। किसको कर सकते हो, जिला कलेक्टर को। कितने दिन में, 30 दिन में, और कलेक्टर का आदेश तो अंतिम होता ही है। तो ये था धारा 183। अब धारा 184, 184 में क्या दिया हुआ है, भूमिगत उपयोगिताओं के लिए मार्ग का अधिकार। अब जो भारतीय तार अधिनियम 1885 था, विद्युत अधिनियम 2003 है, ये इसके अलावा जो भी अधिनियम है उसके लिए मान लो आपको भूमि में से अंदर आपको कोई पाइपलाइन डालनी है या फिर कोई वायरिंग करनी है, तो ये उन सब के लिए है कि उपयोगिता के लिए मार्ग का अधिकार। अब राज्य सरकार है ना विद्युत लाइन, संचार लाइन एक्सेट्रा के लिए उपबंध कर सकेगी और नगरपालिका द्वारा इन्हें मंजूरी दी जाएगी। पर ये जो जितनी भी संस्थाएँ होंगी ना, ये इनसे नगरपालिका फीस और प्रभार वसूल की जाए, किया जाएगा नगरपालिका द्वारा, ठीक है। और इनको भूमिगत जो नक्शे हैं वो कौन उपलब्ध कराएगा, नगरपालिका उपलब्ध कराएगी। और जो भी इनका काम होगा उसकी समय सीमा है ना निर्धारित होगी, और अगर विलंब होता है तो दंड होगा। फिर धारा 185, 185 में भूमिगत उपयोगिता के लिए नक्शे। अब भूमिगत उपयोगिता के लिए नक्शे है ना जो, वो मुख्य नगरपालिका अधिकारी मेंटेन करेगा। अब ये मेंटेन हिंदी में लिख दिया, मेंटेन करेगा। और आरटीआई के अधीन अगर आप जा, जानकारी मांगना चाहते हो तो नियम के संगत है तो दे देगा, और नियम के असंगत है तो नहीं देगा, है ना, मना कर सकता है। फिर धारा 186, 186 में क्या दिया हुआ है, केंद्रीय राज्य सरकार से संबंधित मार्गों के संबंध में विशेष उपबंध, ठीक है। तो अगर नगरपालिका क्षेत्र में कोई नेशनल हाईवे या स्टेट हाईवे आता है मान लो, तो स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट की मंजूरी के बाद ही नगरपालिका कार्य की मंजूरी देगी।
ठीक है ना। पहले आपको स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट की मंजूरी चाहिए होगी। और नगर पालिका है ना, जो नेशनल हाईवे और स्टेट हाईवे की सीमा में अतिक्रमण पर तो नियंत्रण नगर पालिका रखेगी, लेकिन उसका रख रखाव है ना नगर पालिका नहीं करेगी। तो ये था धारा 186 में। फिर 187 में क्या है, उत्सवों के दौरान मार्गों पर अस्थायी निर्माण। अब अस्थायी प्रकार का निर्माण है तो इसमें क्या करेंगे कि उत्सव है तो उस समय है ना सीएमओ स्पेशल उस समय उत्सवों के दौरान फीस लेकर के मंजूरी दे सकता है। पर मंजूरी देने से पहले परामर्श किससे करेगा, तो परामर्श करेगा वो यातायात प्रभारी पुलिस अधिकारी से, जो ट्रैफिक पुलिस में जो ऑफिसर होगा ना उसके साथ परामर्श करके फिर ही मंजूरी देगा। फिर धारा 188, 188 में क्या है, मार्ग नाली या परिसरों के निर्माण या मरम्मत के दौरान बरती जाने वाली सावधानियां। अब ये सावधानियां क्या होंगी कि सीएमओ है ना जो मुख्य नगरपालिका अधिकारी, वो निम्न काम करेगा। एक तो बाड़ लगवा देगा, अस्थायी निर्माण नहीं करने देगा, बंद मार्ग के लिए डाइवर्जन करवा देगा, और सार्वजनिक मार्ग नाली एक्सेट्रा को है ना वापस से आपने काम आपका फिनिश हो गया तो मूल रूप में लाना है उसको। और ऐसे जो भी कार्य होंगे ना उनका खर्चा कौन देगा, खर्चा तो स्वामी देगा, नगरपालिका तो देगी नहीं, तो खर्चा उसका स्वामी देगा। फिर धारा 189, 189 में क्या है कि बिना अनुमति के किसी मार्ग में ना तो काष्ठ जमा किया जाएगा और ना ही गड्ढे खोदे जाएंगे। और ऐसा करने पर क्या है, जुर्माना हो जाएगा आपको 1000 से 2000 रुपए का। अब ये जुर्माने थोड़े थोड़े से याद रख लेना, बाकी आपको जब ऑप्शन दिखेंगे तो याद आ जाएगा, पर थोड़ा सा ध्यान रख लेना कि गड्ढे खोदने वाले में जुर्माना कितना है, 1000 से 2000 रुपए तक, जारी रखने पर 50 से 100 रुपए प्रतिदिन। फिर है धारा 190, 190 में क्या है, फुटपाथों का अनिवार्य होना। अब फुटपाथ की चौड़ाई का निर्धारण ये कैसे किया जाएगा, भवन अनुज्ञा एवं संक्रम समिति द्वारा, ठीक है ना, ये समिति करेगी। अब मिनिमम चौड़ाई 1.5 मीटर होगी इसकी, है ना, पर ये जो समिति है ना ये इसको चेंज भी कर सकती है, 1.5 मीटर पर मिनिमम 1.5 मीटर है और समिति चेंज कर सकती है। फिर जो धारा 183 के तहत अपन ने जो नियमित लाइन पढ़ी ना, वो नियमित लाइन निर्धारण निर्धारण करने के समय है ना फुटपाथ के निर्देशों का अनुपाल पालन करना होगा, ठीक है। फिर है धारा 191, 191 में क्या है, मार्गों के कॉर्नर पर भवन। अब ऐसे जो मार्ग के कॉर्नर पर भवन होंगे ना, इनकी ऊंचाई का निर्धारण ये गोलाकार या घुमावकार, ऐसा है ना, ऊंचाई का निर्धारण भी नगरपालिका कर सकती है, इनको गोलाकार और घुमावकार भी बनवा सकती है, ठीक है ना। ये ऐसे हैं तो आप है ना, आप बोल सकते हो इनको कि इनको यहाँ से थोड़ा सा गोलाकार घुमावदार बनाए। फिर किसी भाग को अर्जित भी कर सकती है मुआवजा दे करके, पर मुआवजा जो होगा ना वो मार्ग में सुधार से उक्त भवन को हुए फायदे में, मतलब मान लो कि ये आपकी रोड है, ये आपका कॉर्नर पे प्लॉट है, अब आपको ये नगरपालिका इतना हिस्सा इसका ले भी सकती है प्लॉट का, और फिर जब आपको मुआवजा देगी ना, तो मान लो ये पहले आपने लिया था तब ये नॉर्मल रोड थी, फिर ये मेन रोड हो गई, तो आपको इससे जो फायदा हुआ है ना वो मुआवजे में से काट लेगी। तो मुआवजे में से मार्गों के सुधार के उक्त भवन को हुए फायदे की कटौती कर देगी, में से कटौती कर देगी। फिर है धारा 192 कि बहिर्गत भवनों को पीछे करना। अब सार्वजनिक मार्ग पर जो नियमित लाइन बनाई है उससे अगर बाहर कोई भवन बना हुआ है तो 15 दिन का नोटिस देने के पश्चात नगरपालिका कब्जा कर लेगी उस पर, है ना। नियमित लाइन से इधर आप भवन नहीं बना सकते, आप अपने अपने एरिया में ही बना सकते हो। फिर धारा 193 भवनों की सतह लेवल, लेवल कैसा होगा कि भवनों की सतह से नी, इससे नीचे नहीं बनाया जाएगा कि उससे है ना जल निकासी वगैरह में है ना दिक्कत हो, प्रॉब्लम हो। फिर धारा 194, 194 में क्या दिया हुआ है, समस्त प्रकार के भवनों के निर्माण से संबंधित उपबंध। अब निर्माण से संबंधित उपबंध जो है वो क्या है, सबसे पहले तो निर्माण आरंभ से पूर्व नगरपालिका को आवेदन करना होगा, ठीक है। आपको सभी दस्तावेज के साथ साथ शपथ पत्र, रसीद ये सब लगाना पड़ेगा और नक्शा अप्रूव, अप्रूव होना चाहिए, जो भी आप नक्शा लगाओगे उसमें वो अप्रूव होना चाहिए। फिर नगरपालिका हक के कागज की जांच करेगी और जांच करके ये पता लगाएगी कि भवन या भूमि कहीं सार्वजनिक अभिकरण का तो नहीं है। फिर आवेदन प्राप्ति के दो माह में, ठीक है, ये वाला जो थर्ड पॉइंट है ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है कि आवेदन प्राप्ति के दो माह में लिखित आदेश से सूचित करेगी। यदि विफल रहती है, है ना, नगरपालिका अगर आपको सूचित नहीं करती है तो आवेदक जो है कि आपने अपना मकान बनाना है तो आप आवेदक हो तो आप नगरपालिका को एक माह का नोटिस दे करके और फिर अनुमति मानते हुए निर्माण चालू कर सकते हो। फिर यदि न्यायालय द्वारा पाया जाता है कि नोटिस के मामले में है ना समयावधि में जानबूझकर अपेक्षा की गई है, जानबूझकर के लेट किया गया है, तो पांच हजार रुपए का जुर्माना होगा या फिर एक माह का कारावास या दोनों। फिर जो पंद्रह मीटर या अधिक ऊंचाई के जो भवन है या फिर पांच सौ मीटर से अधिक एरिया, पांच सौ मीटर स्क्वायर से अधिक एरिया के जो भवन है, उनके लिए राज्य सरकार के प्रादेशिक नगर नियोजक से सलाह ली जाएगी। फिर पंद्रह मीटर से अधिक हाइट वाला जो भवन है पूर्ण होने पर सीएमओ द्वारा जांच के बाद अधिभोग प्रमाण पत्र जारी होगा, ठीक है। तो इसका अधिभोग प्रमाण पत्र जारी करने के पहले मुख्य नगर पालिका अधिकारी जांच करेगा। फिर अगर ऐसा नहीं करवाते हैं तो इसका जुर्माना कितना है, तीन हजार से पांच हजार तक, ठीक है, तीन हजार से पांच हजार तक और पचास रुपए प्रतिदिन अगर जारी रखता है तो। फिर उसके बाद है कि बिना आवेदन के किए गए निर्माण या पुनर्निर्माण आवेदन के बिना करते हैं अपन तो एक से तीन माह का कारावास है और बीस हजार से पचास हजार का जुर्माना है। फिर यदि कोई व्यक्ति मंजूर योजना की शर्तों का उल्लंघन कर दे तो, तो कारावास पंद्रह से पैंतालीस दिन का है और दस हजार से बीस हजार का जुर्माना है।
और अब आपने जो नक्शा बनवाया है वो किसी इंजीनियर से आपने साइन करवाया है, अगर वो नियमों के विरुद्ध है तो इंजीनियर को ब्लैकलिस्ट कर दिया जाएगा और उसका पंजीकरण रद्द करके फिर उसको एक से दो माह का कारावास या पाँच से दस हजार रुपए का जुर्माना है। यदि कोई व्यक्ति या नगरपालिका का पदाधिकारी फर्जी दस्तावेज का प्रयोग या कोई तथ्य छिपाता है तो जो मुख्य नगरपालिका अधिकारी है उसको दंड कर, दंडित कर सकता है। फिर नगरपालिका कर्मचारी कर्तव्य का पालन न करे अथवा अप्राधिकृत निर्माण रोकने में विफल रहते हैं तो, तो भी उन्हें दंडित किया जा सकता है। और नगरपालिका बिना अनुमति किए गए कार्य को तुड़वा सकती है किसी भी टाइम। आपको अगर फिर उसके बाद अपील अगर करनी है तो कितने टाइम में, तीस दिन, तीन, तीस दिन के भीतर होगी और राज्य सरकार को या उसके द्वारा प्राधिकृत अधिकारी को कर सकते हैं। तो ये थी वन नाइनटी फोर। अब धारा वन नाइनटी फोर क, इसमें क्या है कि कुछ क्षेत्रों में भवन निर्माण प्रतिषिध करने की राज्य सरकार की शक्ति, कि राज्य सरकार भी ऐसे कुछ क्षेत्र बना सकती है जिसमें है ना भवन निर्माण नहीं कर सकते, और ऐसे क्षेत्र में ना अनुमति के अलावा कोई भवन निर्माण करता है तो फिर जुर्माना कितना है, बीस हजार रुपए का जुर्माना है। फिर धारा 195 में क्या है, निवासियों का संगम, जो एसोसिएशन होती है, अपार्टमेंट कॉम्प्लेक्स वगैरह बनाने की जो एसोसिएशन होती है ना, कि अपार्टमेंट बना दिए फिर एक एसोसिएशन बना देते हैं, तो उसका रख रखाव, तो भवन निर्माता जो है वो कॉम्प्लेक्स तैयार होते ही एसोसिएशन बना देगा। और भवन निर्माता के कुछ और उत्तरदायित्व क्या होंगे कि एक तो वो पार्किंग बनाएगा, एक कॉम्प्लेक्स का रखरखाव के लिए फंड गठित गठित करेगा, फिर सुरक्षा और अन्य सुविधाएँ देगा और भवन के दस्तावेज एसोसिएशन को सौंप देगा। ठीक है, तो ये धारा 195 में। अब 196 में क्या है, अनुमति एवं निर्माण की विशिष्टियों का प्रमुख रूप से प्रदर्श-, प्रदर्शित करना। अब वहाँ पर क्या करेगा, अपार्टमेंट के वहाँ पे चार बटा चार फीट का है ना एक बोर्ड लगा देगा और उस पे सारी डिटेल्स लिखेगा कि किसने बनाया है, कौन सी कंपनी है, कितने फ्लोर्स हैं, कहाँ कहाँ कौन कौन रह रहा है, ये सारी डिटेल्स। और अगर ऐसा नहीं करता है तो पचास हजार रुपए का जुर्माना है। फिर धारा 197 में क्या है, मरम्मत आदि के दौरान होर्डिंग लगाना। अब 197 में जो होर्डिंग लगाने के बाद है कि आप काम शुरू करते हो उससे पहले आपको अनुमति लेनी होगी पहले तो, फिर होर्डिंग या बाड़ लगवाएगा और रात को रोशनी की व्यवस्था भी करेगा। ऐसा नहीं करने पर क्या है, एक हजार से दो हजार रुपए का जुर्माना, और जारी रखता है तो पचास से सौ रुपए प्रतिदिन का जुर्माना। फिर धारा 198, 198 में क्या है, सुख सुविधाओं के रख रखाव का उत्तरदायित्व लेना। अब सुख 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 सुविधाएँ जो हैं उनके रखरखाव का उत्तरदायित्व कैसे लिया जाएगा कि नगरपालिका उत्तरदायित्व तभी लेगी जब सुख सुविधाओं की योजनाओं और डिजाइन के सहित समस्त अभिलेख है ना नगरपालिका को प्रस्तुत कर दिए जाएँ। ठीक है ना, अगर नहीं करते हैं तो तब तक है ना वो नगरपालिका दायित्व नहीं लेगी। फिर यदि जाँच में नगरपालिका को निर्माण और प्रचालन में कमी लगे तो कमियों को सुधारने के लिए ना प्रभार लेगी, मतलब पैसे लेगी नगरपालिका।
फिर धारा 199 199 में क्या है कि अन्य अभिकरण जैसे हाउसिंग बोर्ड द्वारा कॉलोनियों को सौंपा या ग्रहण किया जाना। अब ये नगरपालिका ना तब तक ग्रहण नहीं करेगी जब तक कि वो नगरपालिका द्वारा अनुमोदित नहीं हो या फिर उनके नियमों के अनुपालन ना कर लिया गया हो। फिर नगरपालिका को इस प्रकार के ग्रहण के पश्चात है ना स्कीमों के उपबंध के अनुसार कॉलोनी में सम्मिलित समस्त जितनी भी संपत्ति होगी ना उसका उपयोग का है ना पूरा अधिकार होगा नगरपालिका को, और समस्त स्कीम, कॉलोनी और सुख सुविधाएँ नगरपालिका में निहित होंगी। ठीक है, तो ये धारा 199 तक अपन ने देखा। इसके बाद अपन जो नेक्स्ट अध्याय है जो कि धारा 200 से और 299 तक है वो देखेंगे, 297 तक है वो देखेंगे। तो ये आज का लेक्चर यहीं फिनिश होता है। बहुत बहुत धन्यवाद।